हेलो फ्रेंड्स भी एंस आर्या फेशन डिजाइनिंग में आपका स्वागत है आज मैं आपको फोर्टक्स ब्लाउज का कटिंग दिखाने वाली हूँ उसके लिए मेरे ब्लाउज के मेजरमेंट से शोल्डर मेरे ब्लाउज के फुल लेंद है बारा इंच अब मैं आपको पहले पेपर के दिखाने वाली हूँ मेरे ब्लाउज के फुल लेंद है बारा इंच उसमें मेरे ब्लाउज के फुल लेंद है ट्वेल लेंद हाफ इंच और उसमें में एक इंच ज्यादा रखती हूँ मार्जिन के लिए उसके बाद मेरे शोल्डर का नाप है वो 11 इंचे से 11 इंच है उसका हाफ में इधर लेती हूँ साड़े पाच इंच उसके पाद आर्मोर मेरे ब्लाउज का आर्मोर है 6 इंच 6 इंच है मेरे ब्लाउज का आर्मोर तो मैं यहाँ से 6 इंच लेती हूँ इधर से मैं चेस्ट का नाप डालती हूँ मेरे चेस्ट का नाप है 34 इंच उसका वनफोर्थ होता है एट एंड हाफ इंच और आगे में 2 इंच मार्जिन के लिए जाद लेती हूँ यहाँ में वेस्ट का माप डालने वाई हूँ मेरे वेस्ट है पूरी गोलाई है मेरे वेस्ट की 26 इंच उसका वनफोर्थ यहाँ में 6 इंड हाफ यहाँ लेती हूँ और मार्जिन के लिए और टर्प्स के लिए मार्जिन मेरा डेर इंच का है और टर्प्स मेरा हाफ इन्च-1 न्र कहें तो मैं यहां यह गारियी ज्यादा लेता हूँ आखो habe यह दोनों पॉइंट यहां से यहां तक जोड़ ले होolor और यहां से आर्म होल का शेफ देने के लिए आगे के के लिए में वनन इंच पर मार्केंग करती हूं और पीछे के बैक साइड के लिए में 1.5 इंच में नार्किंग करते हूं और लगबग आर्म होल के बीच में से मैं इसका ये 1.5 इंच मार्जिन के लिए लिया है इधर इस मार्किंग तक ये शेफ मिला लें ये आगे वाला हो गया और ये पीछे वाला हो गया अब नेक की वीड़ है मेरे ब्लाउस की धाई इंच और लेंग है साड़े पाच इंच यहां से भी मैं धाई इंच लेकर एक बॉक्स बढ़ा कर इसमें नेक का राउंड शेप दे देगी इस व्लाउस की क्रॉस पट्टी है तीन इंच और दो इंच यहां मैं दो इंच पे एक मार्किंग करती हूँ और तीन इंच पे पहले दो इंच के दोड़ो पॉइंट जोड़ कर इसके पीच में से क्रॉस पट्टी के लिए ग्रॉस में मानी करती हूँ यह हो गया हमारा आगे का और पीषे का कि यह दोनों पाट रेडि है अब इसका कटिंग कर लेदी है अब ये पन्न कोल के बीच में से मैं इसे दो पाट में डिवाइट कर दें बार इहाद ऐना बैङक कंप लिए आगे का यह जाएगा और होगे करम सितनी पेलों प्रपगरेंगें। यह मेरा आगे वाला पार्ड हे और यह पीछे वाला पार्ड है इसकी भी नेक 위ft मेरी 20 हाफ है और लेंग है वो एट इंचेस है तो इसमें मैं राउंड शेप लगा के यह कट कर लेता हुँ और यह जो पीछे वाला टक्स है वो शॉल्डर के बीच में से ा है हो nenhum डक्स पॉइंट इसका हिमाइन फो ऊज़िए यह Dan े ई da कि और की यह हाफ आफ इंच का दोनों साइब से में करूं सरा यह रहे यह पोग़ा मेरा घाले Chuck's और यह बैक कमने इस का में कपड़िए और इसके बारे हम स्ल्यूज निकालके कपड़े पे कटिक कर लेंगे मैंने स्ल्यूज की लेंग्ध है साड़े चार इंच उसमें मैं डेड इंच ज्यादा लेती हूँ छे इंच लिया मैंने और जितना मैंने आर्मूल रखा है मैंने आर्मूल सिक्स इंच रखा है तो मैं यहाँ 6 इंच और उसमें ज्यादा हाफ इंच लेती हूँ, साड़े 6 इंच और यहाँ से आज होल डेप्ट मैं इसके 3 इंच लेती हूँ और यहाँ से मार्जिन 1.5 इंच स्लीव्स के लिए मेरा स्लीव्स वाले वीडियो भी आप देख सकते हैं यहाँ से मेरे स्लीव्स की गोलाई है 11 इंच उसका हाफ में 5.5 इंच यहाँ लेती हूँ और फिर से 1.5 इंच में मार्जिन के लिए रेती हूँ यहाँ से उपर 7 इंच में लेती हूँ और यहां से फोड़ा सा सिलाइटली में क्र साल लेकर यह क्रोड़क दे और इसके बीच में से एक लाइन लेती हूं और इसका है इसका jsom i, is often half लेती में इतर सबातीन इंच और इसके सेम त्री पार्ट्स करके लेते हैं और यहाँ से स्लीव्स का शेप इसमें दे देते हूं कि wedदे देवरे मोषिदले शेपेञा भीरशेयर कता है कि अभिछा सब्सक्राइब करें रर्क लिया है में MenToo को इसके मदम सब्सक्राब करें अब इसका इसका में मांकिम करेंगे यह जो आगे इस लेंधे वो पाउं इंच से बढ़ने वाले हैं इसके टक्स लगते हैं इधर पाव पाव इंच का एक टक्स लगता है और यहां को क्रॉस पट्टी जोड़ते समय यहां पाव इंच भी ज्यादा लगते हैं अब आगे के पार्ट पर टक्स का मेजर्मेंट कैसे लेते हैं मैं अब दिखाने वाले हैं यह जो बीच में जो टक्स होता है वो शोल्डर के बीच में से उसका टक्स पॉइंट में नाइन इंच भी लेते हैं नौ इंच पे मैंने टक्स पॉइंट लिया यह बीच में का टक्स है और इस टक्स की बीच्थे मेरी वन इंच इधर हाफ इंच इधर हाफ इंच इधर हाफ इंच इंच अहीं और इधर से 1,1 इंच. इसके उपार से भी 1,5 इंच. यह चार्व'? पॉइंट मैंने मार्किंग कर लिए इपीच में का है यह शोल्डर के बीच में से या मैंने टक्स में लिया इन 7 नाइन इंच और ये हाफ आफ इंच लिया दोनों साइड से और इधर से ये मार्किंग से अधर से येँद इभी अधर इंच करें ये चारों टक्स मेरे मार्किंग करके रेड़ि है ये ये तीन शुप टक्स है वो पाउ-पाउ-इंच के होंगे इधर पोईच इधर पाँच